Hello guys, welcome back to my channel car Wali Baat। मेरा नाम है अंश। तो आज हम बात करने वाले हैं Jeep Grand Commander as known as Jeep Compass seven seater version. तो जो ये गाड़ी रहने वाली है ये फॉर्चुनर इंडेवर ग्लोस्टर की रिवाइल होगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करता हूँ गाड़ी के Exterior Looks एंड Features के बारे में। पहले मैं आपको एक बात बता दूँ, 2018 में ये गाड़ी थी जो चाइना में Launch हुई थी, और जगह का मुझे पता नहीं, चाइना में Launch हुई थी। और जो इसका जो फ्रंट का जो है वर्जन, अब अगर आपको देख रहे हो फ्रंट से जो लुक है वो सेम दिखता है हमारे जो अभी करंट में जो jeep compass चल रही है, दोनों का फ्रंट ऑलमोस्ट सेम ही मिल रहा है। लेकिन अब जो अभी जो चाइना में जो इसे स्पॉट करी गई है टेस्टिंग के दौरान, ये वाली इसका फेसलिफ्ट वेरिएंट है जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा मुझे मतलब देखने में लग रहा है, क्योंकि जीप है, काफ़ी अच्छी गाड़ी रहती है जीप की। तो जो इसका फ्रंट है आपको दिख रहा होगा, ये तो आपको जीप जैसा लग रहा है बिल्कुल। आपको सेवन स्लेट की ग्रिल मिल रही है, आपको एलईडी प्लस डीआरएल, मतलब आपको एलईडी हेडलैम्प्स मिल रहे हैं, आपको इसमें डीआरएल मिल रहे हैं, आपको साइड इंडिकेटर्स मिल रहे हैं, फॉग लैम्प्स, आपको मतलब गाड़ी जो है आगे से काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर लग रही है। और अगर फ्रंट से देखें तो इसमें और भी चीज़ बताऊं तो इसमें आपको फ्रंट में जो मैंने देखा है, इसमें आपको फ्रंट में पार्किंग सेंसर्स दिख रहे हैं, और एक बम्पर के नीचे, मतलब जो बम्पर होता है उसके नीचे को बीच में एक कैमरा दिख रहा है मुझे, तो शायद इसमें आपको 360 कैमरा भी देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें जो फ्रंट में कैमरा आ गया तो 360 कैमरा सेटअप भी आपको इसमें आराम से देखने को मिल सकता है। अगर हम साइड प्रोफाइल से देखें तो साइड प्रोफाइल्स में आपको देखने को मिलेगा जो बॉडी कलर पेंटेड OVRM है, आपको बॉडी कलर पेंटेड आपको इसमें व्हील आर्चेस मिलेंगे। OVRM side view mirror को OVRMs कहते हैं, और उसी में ही आपको OVRMs में आपको इंडिकेटर्स जो है देखने को मिलेंगे साइड वाले। और बात करें अगर इसके व्हील्स के बारे में, तो जो मुझे व्हील्स जो इसमें देखने को जो लग रहे हैं वो मुझे 18 टू 19 इंच देखने को मिल रहे हैं। हो सकता है कंपनी ऊपर नीचे कर दे या तो 18 दे दे 19 दे दे, तो काफ़ी अच्छा, मतलब काफ़ी अच्छे ज़्यादा अच्छे बड़े व्हील्स मिल रहे हैं आपको। इसमें डायमंड कट एलॉय व्हील्स है कुछ आपको देखने को मिल रहे हैं जो आराम से 5 स्पोक वाले, काफ़ी अच्छा लग रहे हैं देखने में। और अगर मैं बात करूँ अगर पीछे के व्यूज़ के बारे में, तो इसमें आपको LED tail lamp with smoke black setup सा मिलेगा। मतलब आपको देख रहे हो अगर आप साइड इंडिकेटर जो बैक रिवर्स पार्किंग लाइट है वो आपको थोड़ा स्मोक की लग रहा है ऐसा, जैसे वो उसे थोड़ा टिंटिंग कर रखा है ब्लैक, काफ़ी अच्छा लगा है देखने में। और इसमें Jeep Commander की जो बैजिंग है वो मैं बताना भूल गया, वो साइड में ही आपको देखने को मिलेगी। और जो एक जीप grand commander है आपको इसकी बैजिंग बिल्कुल सेंटर में देखने को मिलेगी जीप लोगों के नीचे, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। डुअल एग्जॉस्ट सिस्टम मिल रहा है, क्योंकि इसमें जो देखा जा रहा है डुअल एग्जॉस्ट है, शायद ये फेक है रियल है ये मुझे नहीं पता है, अभी ढंग से कंफर्म नहीं हुआ है क्योंकि बस ये स्पॉट करी गई है। ये चाइनीज़ वेबसाइट्स पे देखा था मैंने और थोड़ा इंडियन वेबसाइट्स पे, तो इसीलिए। और इसमें अगर बात करें गाड़ी के ऊपर तो शायद इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ जो है देखने को मिलेगा, जो काफ़ी अच्छा है। जो सेगमेंट में देखा जाए तो सिर्फ आपको ग्लॉस्टर इंडेवर ही प्रोवाइड कराता है, पैनोरामिक सनरूफ फॉर्च्यूनर में नहीं आता है।
गाड़ी जो है फोर बाय फोर रहने वाली है, क्योंकि जीप है, जीप को तो बोलते ही लोग फोर बाय फोर के लिए, ऑफ रोड के लिए बोलते हैं, तो आपको फोर बाय फोर तो मिलने वाला ही है, वो उसमें तो कोई शक नहीं है। बात करें अगर गाड़ी की Dimensions के बारे में, तो जो गाड़ी जो है काफ़ी ज़्यादा मतलब बड़ी, मैंने Dimensions जब jeep Compass से कंपेयर करे और फॉर्च्यूनर से कंपेयर करें तो काफ़ी अच्छे मतलब आपको Dimensions देखने को मिल रहे हैं। गाड़ी की जो लेंथ रहने वाली है वो रहने वाली है 4895 mm, विथ जो इसका रहने वाला है वो रहने वाला है 1896 mm, और जो हाइट है इसकी 1754 mm रहने वाली है। देखा जाए वैसे अगर आपको स्क्रीन पर फॉर्च्यूनर की विथ आ रही होगी, जो फॉर्च्यूनर जो है ये फॉर्च्यूनर से बस थोड़ी सी लंबी है इसकी लेंथ, जो काफ़ी अच्छी है मतलब देखने में फॉर्च्यूनर से आपको लंबी मिल रही है। अगर आपको फॉर्च्यूनर से लंबी मिल रही है थोड़ी, यानी काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस रहने वाली है गाड़ी, अंदर से बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छा बूट स्पेस भी मिल जाएगा और काफ़ी अच्छी स्पेस भी मिलने वाली है। और बात करें अगर jeep Compass से, तो आप कुछ लोग कहें कि क्या कह रहा है ये, आपको 490 मतलब आपको 490 mm जो है लॉन्ग मिलने वाली है। बात करूँ वैसे इंजन के बारे में, तो इसमें आपको तीन इंजन देखने को मिल सकते हैं। पहला है डीजल, दूसरा है पेट्रोल, और मतलब पहला डीजल, दूसरा पेट्रोल और तीसरा आपको मिलने वाला है plug in hybrid P H E V. P H E V का फुल फॉर्म ये कह रहे होगे plug plug in hybrid E V vehicles. मतलब इसका मतलब है गाड़ी जो है फ्यूल और बैटरी दोनों पे कंबाइन होकर चलेगी, जिससे जो है हमारी माइलेज बढ़ जाएगी, एफिशिएंसी सही रहेगी, तो काफ़ी अच्छा है सिस्टम। पर चलिए बात करते हैं जो आपको चाइना में जो आपको स्पेक्स देखने को मिल रहा है, अभी ढंग से क्लियर नहीं करा गया कि आपको कितने हॉर्स पावर का मिलने वाला है या कितने बल्क हॉर्स बी एच पी का। आपको टू लीटर का फोर सिलेंडर इंजन मिलने वाला है जो प्रोड्यूस करेगा two thirty B H P to two sixty one, मतलब आपको थर्टी बी एच पी का जो ऊपर नीचे आपको देखने को मिल सकता है, पर मिनिमम आपको टू थर्टी ही मिलेगा, मैक्स आपको टू सिक्सटी वन या टू सिक्सटी फाइव उससे ऊपर नहीं मिलेगा आपको बी एच पी। बात करूँ अगर प्लग इन हाइब्रिड के बारे में, इसका कंफर्म है तो इसमें आपको टू लीटर का फोर सिलेंडर इंजन मिलने वाला है जो प्रोड्यूस करने वाला है two twenty six B H P का, जो काफ़ी अच्छा है। मतलब आपको जो है गाड़ी बिजली से भी चलेगी, आपकी पेट्रोल से भी चलेगी, काफ़ी अच्छा मिक्स होकर चलेगी, तो बहुत ही बढ़िया है। और, और इससे ज़्यादा चाहिए ही क्या। और जो आपको जो गाड़ी जो देखने को मिल रहा है आपको तीनों ये आपको चाइना में जो बताया गया है ये आपको नाइन स्पीड का ऑटोमेटिक देखने को मिलेगा। इंडिया में जो आपको मैनुअल का भी ऑप्शन मिलेगा, क्योंकि इंडिया में मैनुअल को काफ़ी ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं। आजकल जो है अब नया नया वो आ गया है सिस्टम कि अब इंडिया में ऑटोमेटिक का भी जो है थोड़ा थोड़ा अब आने लग गया है। अब चलिए बात करते हैं तो इंडिया में आपको इंजन मिलने वाला है टू लीटर का फोर सिलेंडर इंजन। जो ये इंजन है ये सेम jeep Compass वाला मिलेगा आपको, मल्टी जेट, बस इसे थोड़ा जो है ट्यून कर देंगे, मतलब जो जैसे कहते हैं ना रीमैपिंग कर देते हैं, ट्यूनिंग कर देते हैं इंजन की। जैसे बात करें थोड़ी जो गाड़ी आती है, जैसे बात करते हैं स्कॉर्पियो की, स्कॉर्पियो एस थ्री प्लस में आपको वन ट्वेंटी का मिलता है, सेम इंजन बाकी के वेरिएंट्स में यूज़ हुआ है जो आपको वन फोर्टी का दे रही है, ट्वेंटी हॉर्स पावर का पावर बढ़ा दी, सब ट्यूनिंग पर डिपेंड होता है। तो आपको बस इसमें टू लीटर का फोर सिलेंडर इंजन मिलने वाला है जो सिक्स स्पीड मैनुअल और नाइन स्पीड ऑटोमेटिक रहने वाला है, जो अराउंड 200 bhp का होने वाला है और 500 Nm ऑफ टॉर्क जो है हो सकता है, 450 टू 500 तो हो ही सकता है, क्योंकि जो है फॉर्चुनर जो है अभी 500 का दे रही है, मतलब सेगमेंट पे जो है रिवाइल देना चाहेगी कंपनी। बात करें अगर थोड़ी सेफ्टी एंड Convenience Features के बारे में तो इसमें आपको पुश बटन स्टार्ट स्टॉप मिलने वाला है, कीलेस एंट्री मिलेगी आपको इसमें, हिल स्टार्ट मतलब hill launch and hill descent, मतलब हिल पे चढ़ाई करते वक्त उतराई करते वक्त दोनों का आपको मिलेगा इसमें असिस्ट। आपको A B S plus E B D traction control, multiple air bags, यानी आपको सिक्स या सिक्स प्लस एयर बैग्स आपको देखने को मिल सकते हैं मेरे हिसाब से। आपको आइसोफिक्स मिलेगा, आपको 360 camera, front and rear parking sensor और काफ़ी सारे फीचर है। शायद इसमें आपको ऑटोनॉमस फीचर शायद आपको मिले, यह भी कुछ कंफर्म नहीं करा मैंने। इसमें आपको टेरेन सेलेक्ट मोड मिलेगा, क्योंकि जो अभी ये फेसलिफ्ट है और अपग्रेडेड है, जो इससे पिछले वाले में आया करती थी उसमें तो आपको सैंड मड आपको ये सब Features मिलते थे। तो यानी जैसे आपको पिक्स आ रही होगी, ये पुराने वाली जीप है, ये अभी नई वाली नहीं है। Grand Commander जो अभी स्पॉट करी गई है उससे पहले वाली है। तो इसमें आपको देखने को मिल रहा होगा काफ़ी अच्छा, मतलब आपको काफ़ी बड़ा वो क्या Interior मिल रहा है आपको जो है इसमें ऑटोमेटिक गियर के आगे आपको वो मिल रहे होंगे टेरेन सिलेक्ट के स्विचेस, तो काफ़ी अच्छी है। बात करें अगर Seating Capacity के बारे में तो ये आपको गाड़ी 7 सीटर और 6 सीटर दोनों में मिलने वाली है। 7 सीटर में आपको यूँ होगा, फ्रंट में आपको 2 सीट्स, मिडिल रो में आपको बेंच सीट दे देंगे और पीछे भी आपको 2 सीट्स दे देंगे। बात करें अगर 6 सीट के बारे में तो आपको फ्रंट में 2 सीट, मिडिल रो में आपको बेंच सीट की जगह आपको 2 कैप्टन सीट दे देंगे विद सेंटर कंट्रोल कंसोल हो सकता है, या फिर उसमें ही आर्म रेस्ट जो है फिट कर देंगे। और आपको जो पीछे 2 सीट वो तो आपको मिलेगी, जैसे 6 सीटर बन जाएगी गाड़ी। बात करें अगर Interior के बारे में, Interior के बारे में अभी जो हमारे पास कोई स्पाई शॉट्स है नहीं जो अभी मिले हैं, अभी किसी को भी नहीं मिले हैं, लेकिन हम पुराने वाली जीप से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको नई वाले में क्या मिलने वाला है। तो अगर Interior की बात करें तो इसमें आपको फ्रंट में वेंटिलेटेड सीट्स मिलेगी जो अब हर गाड़ी में जो है आने लग गई है। आपको फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलने वाला है, आपको लेदर Interior मिलने वाला है, टेरेन सिलेक्ट मोड डायल मिलने वाला है, पैनोरामिक सनरूफ बिग मतलब काफ़ी बड़ी इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलने वाला है, क्योंकि जो चाइना है, चाइना जापान ये सब टेक्नोलॉजी के लिए, ये सब टेक्नोलॉजी के लिए भागते हैं आगे। तो इसमें आपको बड़े बड़ी चीज़ मतलब आपको बड़े इंफोटेनमेंट, आपको काफ़ी पीछे भी लग Interior लग्जरी मतलब काफ़ी अच्छा वो देने की सोचते हो। जीप ने जो है अपनी चाइना में ही लॉन्च करी है ये सिर्फ गाड़ी। बात करते चले Price के बारे में, Price जो रहने वाला है इसका 38 lakhs to 45 lakhs ex showroom, on road नहीं एक्स शोरूम, क्योंकि जितना इसकी जो गाड़ी है ये आपको सी के डी मिलेगी आपको शायद रैंगलर की तरह, क्योंकि पहले रैंगलर सी बी यू थी लेकिन कंपनी ने सी के डी कर दी, जिससे क्या हुआ 10 से 12 लाख जो इसका Price कम हो गया एकदम से। तो हो सकती है कंपनी फिर से इसे सी के डी करे, सी बी यू नहीं करे, क्योंकि सी बी यू से तो Price डबल ट्रिपल हो जाएगा, मतलब डबल डबल से मतलब टू पॉइंट मतलब ढाई गुना ज़्यादा आपको Price पे मिलेगी, क्योंकि कंपनी अपना प्रॉफिट भी निकालेगी, रजिस्ट्रेशन तो आपको इतना ही पड़ेगी। लेकिन जो सी के डी आएगी कंप्लीट नॉकडाउन, अगर इस पर वीडियो बनानी तो आप मुझे कमेंट पे कर दीजिएगा C B U versus C K D. वैसे मैं बता देता हूँ सी बी यू मतलब होता है गाड़ी विदेश से पूरी बनकर यहाँ आती है, और सी के डी का मतलब होता है गाड़ी बस के पार्ट्स आते हैं, जुड़ती इंडिया में ही होती है, असेंबल इंडिया में ही होती है। तो बस आपको ऐसी सी के डी मिलने वाला है जब इसका Price 38 lakhs to 45 lakhs ex showroom मैंने रखा है।
बात करें अगर लॉन्चिंग के बारे में तो अभी Launch का तो जो है फ़िलहाल कुछ भी नहीं कहा गया है, लेकिन हो सकता है अगले साल जो 2022 में ऑटो एक्सपो है, क्योंकि अभी लास्ट टाइम जो ऑटो एक्सपो हुआ था वो 2020 में हुआ था, तो हर दो साल में होता था, तो अगले साल जो ऑटो एक्सपो होने वाला है उसमें कंपनी शायद इसका डेब्यू कर दे तो काफ़ी अच्छी बात है। और अगर डेब्यू कर देगी तो लॉन्चिंग भी जल्दी हो जाएगी, जल्द जो हो सकता है मेरे हिसाब से 2022 के एंड में हो या फिर 2023 के स्टार्टिंग में हो या फिर मिड में। तो बस आज के लिए इतना ही। कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी तो Like Share ज़रूर कर देना, कमेंट भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। प्लस हमारे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं एट द रेट car wali baat, जिस पर मैं अच्छे अच्छे पिक पिक्स अपलोड करता हूँ। जैसे मैंने अभी अपने हाथ से थार बनाई थी, जो मैंने उसकी पिक इंस्टाग्राम पे अपलोड कर रखी है, वैसे आपको स्क्रीन पे भी आ रही है, काफ़ी अच्छी है, मैंने बनाई है खुद। और हम अगर आपको मुझसे कोई भी Business Collaboration या कुछ भी हो तो आप मुझे से मेल कर सकते हो, contact.carwalibaat@gmail.com link में है नीचे, मतलब नीचे मैंने जीमेल का, का नाम दे रखा है, आप मुझे उस पर कर सकते हो कॉन्टैक्ट। तो चलिए बाय।